Hello friends, welcome to your channel Haru geomatics. ये जो वीडियो लेक्चर है उसमें हमारे पास जो numericals मैंने 24 तारीख को एक शॉर्ट वीडियो अपलोड की थी, उसमें जो numericals दिए थे Remote Sensing पार्ट से, जो हमारे पास gate geomatics के syllabus के अंदर है, तो जो भी हमारे पास इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वो बन सकते हैं उस पूरे टॉपिक में से, वो सारे क्वेश्चंस मैंने इसमें डाले हुए हैं। तो उन्हीं का सॉल्यूशन आज हम प्रोवाइड कर रहे हैं। क्वेश्चंस तो मैंने आपको पहले ही प्रोवाइड किए थे और उसका सफिशेंट टाइम भी दिया, अगर आपने सॉल्व किए होंगे। अगर आपको फिर भी कोई भी डाउट रहा है या सॉल्व नहीं हुए हैं तो वो आज उसका सॉल्यूशन वाला वीडियो है ये। अब जैसे कि gate geomatics के जो syllabus है उसमें Remote Sensing जो मेन टॉपिक है उसके अंदर जो प्लेटफॉर्म एंड sensors भी है और जितने भी रिजोल्यूशन वगैरह होते हैं और Remote Sensing से स्कैटरिंग, एब्जॉर्प्शन, ये जितने भी फेनोमेनन होते हैं वो सारे एक ही के अंदर हैं। तो उसी Remote Sensing पार्ट के अंदर जितने भी इम्पोर्टेंट फार्मूलाज हैं जिससे क्वेश्चन gate एग्जाम्स में पूछे जाते हैं या पूछे जा सकते हैं, उससे रिलेटेड हमारे पास टोटल 15 क्वेश्चन हैं, उन्हीं का सॉल्यूशन आज इस वीडियो में प्रोवाइड किया गया है। होप सो आपने क्वेश्चंस तो देखे होंगे, लेकिन फिर भी अगर क्वेश्चन आपको नहीं पता है तो इसमें क्वेश्चन भी है, आंसर भी है, उसका सॉल्यूशन भी है। तो आप ये पूरी वीडियो देखोगे तो आपको पूरा क्लियर हो जाएगा और gate एग्जाम में कोई भी ऐसा क्वेश्चन न्यूमेरिकल नहीं छूटेगा जो अपने Remote Sensing टॉपिक से होगा हमारे पास। पीडीएफ आपको अगर, अ, क्वेश्चंस की चाहिए होगी तो आप हमें टेलीग्राम पर भी फॉलो करते होंगे, तो वहाँ पर मैंने अपलोड की थी, तो टेलीग्राम पर आप हमें फॉलो कीजिए। ये इसकी भी जो वीडियो लेक्चर के बाद पीडीएफ अपलोड की जाएगी टेलीग्राम पर, तो प्लीज़ हमें फॉलो कीजिए वहाँ पर। किसी भी अपडेट के लिए, क्विज़ के लिए, तो आप हमें टेलीग्राम पर अपडेट फॉलो कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं जो न्यूमेरिकल सॉल्यूशन है हमारे पास Remote Sensing पार्ट के जो क्वेश्चन थे, टोटल 15 क्वेश्चन थे। तो पहला क्वेश्चन जो था हमारे पास वो है हमारे पास कि calculate the intensity of radiation emitted by unit surface area into a fixed direction that is solid angle in watt per metre square per steradian per micrometre. तो यूनिट हमें ध्यान रखनी है। अगर gate एग्जाम में आप देखते हो तो जो एनईटी टाइप के क्वेश्चन होते हैं उसमें यूनिट गिवन होती है कि इस यूनिट में हमारे पास आंसर देना है। मान लीजिए आपसे टेम्परेचर पूछा गया, टेम्परेचर जो है अगर डिग्री सेल्सियस में पूछा गया, अगर आप केल्विन के अंदर उसको इनपुट देकर आते हो, आंसर देकर आते हो, तो वो गलत हो जाएगा आपका। तो आपको मेन जो ध्यान देना है वो आपको एक तो यूनिट के ऊपर देना है कि किस यूनिट में हमारे पास आंसर पूछा गया है। तो हमारे पास जो ये यूनिट पूछी गई है वाट पर मीटर उसका पर स्टेरेडियन, स्टेरेडियन पर माइक्रोमीटर। तो यहाँ पर जो ध्यान देने वाला है वो है पर माइक्रोमीटर। वो क्यों, वो अभी सॉल्यूशन देखेंगे तो उसमें पता चल जाएगा। From the black body which radiates the energy at wavelength 9.5 micrometer at 32 degree Celsius. तो 32 डिग्री सेल्सियस पता है ये टेम्परेचर होगा, ये हमारे पास वेवलेंथ गिवन है हमारे पास, और हमारे पास जो पूछा गया है वो बेसिकली यहाँ पर स्पेक्ट्रल रेडिएंट एक्जिटेंस पूछा गया हमारे पास, क्योंकि उसकी यूनिट हमारे पास watt per metre square per steradian per micrometer होता है। तो स्पेक्ट्रल रेडिएंट एक्जिटेंस क्या होता है कि वो रेडिएशन की इंटेंसिटी होती है जो एमिट होती है यूनिट सरफेस एरिया से इनटू the fix direction. तो वही चीज़ हमसे पूछी गई है। अभी पता होना चाहिए हमारे पास कि ये किस टॉपिक का क्वेश्चन है हमारे पास। तो जैसे कि हमने पढ़ा था plancks radiation law, उसी से रिलेटेड ये हमारे पास क्वेश्चन पूछा गया। plancks radiation law का हमने फॉर्मूला पढ़ा था कि spectral radiant excitances B T हमारे पास टेम्परेचर जो होता है वो हमारे पास two C square by lambda की पावर फाइव एच अपॉन में ई की power S C upon lambda K T whole minus one. तो ये फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है हमारे पास जिससे क्वेश्चन पूछा गया। तो हमारे पास एक तो ये पता होना चाहिए कि कौन से टॉपिक से पूछा गया, तो ये हमारे पास क्या है, plancks radiation law से पूछा गया है, जो हमने पढ़ा था। कहाँ पढ़ा था हमने? अपना जो Remote sensing की जो वीडियो लेक्चर है, जिसमें हमारे पास Remote sensing और प्लेटफॉर्म एंड सेंसर से रिलेटेड जो भी gate में थ्योरी न्यूमेरिकल जो भी क्वेश्चन बन सकते हैं उससे रिलेटेड वीडियो लेक्चर हमने पूरी कंप्लीट की हुई है और उससे रिलेटेड वीडियो अपलोडेड है हमारे पास gate 2024 remote sensing वाली प्ले लिस्ट में हमारे पास। तो हमने जो Remote sensing में पढ़ा था plancks radiation law, और उसके अंदर ये फॉर्मूला भी पढ़ा था। अब इसके अंदर कौन कौन सी चीज़ें टर्मिनोलॉजी हैं हमारे पास, हमें पता है सी की वैल्यू हमें पता रहती है, speed of light three into ten की power eight metre per second, unit याद ध्यान से लिखना है हमारे पास। लैम्डा हमारे पास क्या है, वेवलेंथ है, जो मीटर में कन्वर्ट कर सकते हैं या माइक्रोमीटर में, जो भी है। मैंने यहाँ पर मीटर में कन्वर्ट किया है, क्यों किया है वो अभी पता चल जाएगा आपको। फिर हमारे पास है एच plancks कांस्टेंट, जिसकी वैल्यू हमारे पास कांस्टेंट रहती है six point six two six into ten की power minus thirty four joule second. फिर हमारे पास इसमें जो है वो टी है, टी टेम्परेचर है हमारे पास केल्विन के अंदर। तो ये ध्यान देना है कि टी टेम्परेचर है केल्विन के अंदर, जैसे हमने थर्टी टू डिग्री सेल्सियस दे रखा उसको कन्वर्ट किया two seventy three point one five add किया तो three zero five point one five kelvin हो गया टेम्परेचर। और हमारे पास के, के जो है वो हमारे पास बोल्ट्जमैन कांस्टेंट है, जिसकी वैल्यू होती है one point three eight into ten की power minus twenty three joule per kelvin, ठीक है। तो हमारे पास इसमें ज़्यादातर कांस्टेंट है हमारे पास, और लैम्डा गिवन है हमारे पास, टी गिवन है, एच कांस्टेंट है, सी कांस्टेंट है हमारे पास, के की वैल्यू कांस्टेंट है हमारे पास। अब हमें क्या निकालना है, सीधा सीधा फॉर्मूला में पुट करके बी की वैल्यू निकालनी है, स्पेक्ट्रल रेडिएंट एक्जिटेंस। तो सॉल्यूशन में देखेंगे हमें पता चल गया क्वेश्चन कौन सा है, कौन सा फॉर्मूला लगना है। अब जो गिवन है उसको इस हिसाब से रखना है, यूनिट पर ध्यान देना है कि जिस यूनिट में हमसे पूछा गया उस यूनिट में आंसर मिले हमें। तो सबसे पहले क्या है, इसके अंदर सी की वैल्यू हमें पता है, लैम्डा की वैल्यू हमने मीटर में कन्वर्ट कर ली, एच की वैल्यू हमें पता है, के की वैल्यू, टी को हमने केल्विन में कन्वर्ट कर लिया, उसके बाद एच सी लैम्डा सब चीज़ पता हो गई। अब हमें, हमने सीधा फॉर्मूला में पुट किया, लैम्डा की वैल्यू, सी की वैल्यू, एच की value, H C by lambda K T की वैल्यू। तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो जो आंसर आएगा हमारे पास, यहाँ पे हमने लैम्डा को मीटर में कन्वर्ट किया तो हमारे पास नीचे मीटर में बच जाएगी यूनिट। मीटर को फिर माइक्रोमीटर में कन्वर्ट करेंगे टेन की पावर सिक्स से, नीचे मल्टीप्लाई हुआ ऊपर जाएगा तो टेन की पावर माइनस सिक्स हो जाएगा। और उसी बेसिस पर जब सॉल्यूशन देखोगे आप तो इसका ten point seven nine watt per metre square per steradian per micrometre में आंसर आ जाएगा हमारे पास। अगर हम माइक्रोमीटर को सॉरी मीटर को अगर माइक्रोमीटर में कन्वर्ट नहीं करेंगे तो ये मीटर में आंसर आएगा हमारे पास पर मीटर में, जो कि हमें नहीं चाहिए, हमें पर माइक्रोमीटर में आंसर चाहिए। तो उसके लिए हमारे पास क्या है, मीटर को माइक्रोमीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। टेन की पावर सिक्स होता है माइक्रोमीटर एक मीटर के अंदर, तो उससे जो आंसर आएगा वो हमारे पास ten point seven nine answer आ जाएगा हमारे पास। तो ये क्वेश्चन हमारे पास फॉर्मूला बेस्ड था, बस हमें जो ध्यान देने वाली बात थी वो थी यूनिट्स हमारे पास, जैसे टेम्परेचर को केल्विन में कन्वर्ट करना, वेवलेंथ को मीटर में और फिर माइक्रोमीटर में कन्वर्ट करना। क्योंकि अगर आप देखोगे यहाँ पे मीटर स्क्वायर आएगा और ये जूल सेकेंड है, तो मीटर स्क्वायर को काटने के लिए यहाँ पे भी हमने मीटर में कन्वर्ट कर लिया था, बट नीचे एक मीटर बचेगा और आंसर हमें माइक्रोमीटर में चाहिए तो उसको कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट थी, ध्यान देने वाली थी इस फॉर्मूले में। तो हमारे पास जो पहले का आंसर आ जाता है वो है ten point seven nine watt per metre square per steradian per micrometre. ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सेकंड क्वेश्चन हमारे पास क्या था कि the spectral signature of vegetation as wavelength increases both reflectance and, um, transmittance generally decreases from medium to low while absorption increases from low to high. The transmittance and reflectance was noticed about 32% and 55% respectively at wavelength. हमें wavelength दे रखा है 1.2 micrometer. What will be the amount of energy in joule? तो ये चीज़ भी ध्यान देनी है कि हमारे पास पूछा किस यूनिट के अंदर गया answer, absorbed by the vegetation at this wavelength. तो इस क्वेश्चन में सिंपल बोला गया है, जैसे हमने spectral reflectance curve पढ़ा था कि spectral reflectance versus the wavelength हमारे पास। तो जब reflectance curve पढ़ा था हमने तीन चीज़ें पढ़ी थी उसके अंदर, मतलब तीन फेनोमेनन हो सकते थे। एक तो मतलब कि रेडिएशन जब किसी भी ऑब्जेक्ट पर गिरती है तो तीन चीज़ें हो सकती हैं, ट्रांसमिटेंस हो सकता है, reflectance हो सकता है या एब्जॉर्प्टेंस हो सकता है। जैसे हमने वाटर और वेजिटेशन का पढ़ा था तो तीनों का मिला के कितना था हमारे पास, हंड्रेड परसेंट था। ठीक है, अब हमें दो चीज़ें गिवन है हमारे पास, ट्रांसमिटेंस गिवन है, reflectance गिवन है। तो ट्रांसमिटेंस थर्टी टू परसेंट है और फिफ्टी फाइव परसेंट reflectance है। जो बचा कुचा जो होगा वो हमारे पास एब्जॉर्प्टेंस के अंदर जाएगा। अब बात यह है कि हमारे पास एब्जॉर्प्टेंस का परसेंटेज नहीं पूछा गया, हमें पूछा गया कि कितनी अमाउंट ऑफ एनर्जी एब्जॉर्ब की गई है हमारे पास। तो हमें पता है एब्जॉर्प्टेंस जो होता है वो हमारे पास एब्जॉर्ब्ड रेडिएशन की जो इंटेंसिटी अपॉन में जो इंसिडेंट रेडिएशन होती है हमारे पास, जितनी टोटल इंटेंसिटी जो होती है रेडिएशन की उससे डिवाइड करते हैं तो एब्जॉर्प्टेंस मिल जाता है हमारे पास। तो उसी के बेसिस पे हम अमाउंट ऑफ एनर्जी जूल में निकाल सकते हैं, क्योंकि इंसिडेंट एनर्जी हमारे पास वेवलेंथ गिवन है और एनर्जी का फॉर्मूला हमें पता है S C is divided by lambda means wavelength. तो एच कांस्टेंट है हमारे पास, प्लैंक्स कांस्टेंट, सी हमारे पास स्पीड ऑफ लाइट है वो भी कांस्टेंट है, लैम्डा की वैल्यू गिवन है 1.2 माइक्रोमीटर, उससे हमारे पास इंसिडेंट एनर्जी, इंसिडेंट एनर्जी और फिर एब्जॉर्प्टेंस एनर्जी हम निकाल सकते हैं। अगर हम थ्योरी पार्ट को देखें तो इसमें बोला गया कि वेजिटेशन जो होता है, स्पेक्ट्रल सिग्नेचर जो होता है वेजिटेशन का, वो जनरली, अ, वेवलेंथ के साथ देखा गया कि reflectance और ट्रांसमिटेंस जो है वो डिक्रीज होता है। पहले मीडियम क्वांटिटी में ट्रांसमिटेंस और reflectance होता है, एब्जॉर्प्टेंस कम होता है, लेकिन जैसे जैसे वेवलेंथ बढ़ती है हमारे पास, जैसे जैसे हम फॉरवर्ड पोजीशन में जाते हैं तो हमारे पास एब्जॉर्प्टेंस बढ़ जाता है, ट्रांसमिटेंस और reflectance जो परसेंटेज होता है वो वेजिटेशन के अंदर वो कम हो जाता है। तो ये थ्योरी पार्ट है, जब हमने, अ, यूनिट थर्ड के अंदर स्पेक्ट्रल सिग्नेचर कर पढ़ा था तो उसमें ये चीज़ देखी थी हमने। बट यहाँ पे क्या हम न्यूमेरिकल सॉल्व कर रहे हैं, तो जैसे कि हमने, अ, ओवरव्यू दिया था, अब इसमें क्या सॉल्व देखते हैं, सॉल्यूशन देखते हैं। सबसे पहले वेवलेंथ हमारे पास जो गिवन है 1.2 माइक्रोमीटर, ट्रांसमिटेंस हमारे पास 32% है, reflectance 55% है। तो जो एब्जॉर्प्टेंस होगा वो कितना होगा हमारे पास, 100% माइनस का ट्रांसमिटेंस 32% और माइनस का 55% जो reflectance है, ये हमारे पास एब्जॉर्प्टेंस की वैल्यू आ जाती है, ठीक है। उसके बाद हमारे पास एब्जॉर्प्टेंस का पता है कि एब्जॉर्ब्ड रेडिएशन और energy is divided by the incident energy. अब इंसिडेंट एनर्जी का फॉर्मूला हमें पता है S C by lambda. Lambda क्या है, वेवलेंथ है, वेवलेंथ है 1.2 माइक्रोमीटर, इसको कन्वर्ट किया तो 1.2 इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स मीटर में, ठीक है। इसको कन्वर्ट कर लिया और उसको वैल्यू पुट करके हमारे पास जो, अ, इंसिडेंट एनर्जी आई वो हमारे पास 16.565 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी जूल आई, तो ठीक है। अब हमें पता है एब्जॉर्प्टेंस हमारे पास कितना परसेंटेज आया, 13% आया, तो उसी बेसिस पे हमारे पास एब्जॉर्प्टेंस एनर्जी कितनी आ जाएगी, टोटल एनर्जी जो इंसिडेंट एनर्जी है उसका 13% मीन्स 2.153 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी जूल आंसर हो जाएगा हमारे पास, ठीक है। तो हर एक टॉपिक से रिलेटेड मैंने न्यूमेरिकल इसके अंदर कंसिडर किए गए हैं, जिससे कि gate एग्जाम इससे बाहर कोई क्वेश्चन पूछ ही ना पाए। और जैसे थर्ड क्वेश्चन तो सिंपल है, हमने जो ऑलरेडी देखा हुआ था कि एस टी जी डी एम का कितना spatial resolution होता है वो चीज़ हमें पता होनी चाहिए, क्योंकि ये इस टाइप के क्वेश्चन भी हमारे पास gate एग्जाम में पूछे जाते हैं और जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हमारे पास, कि हमारे पास डेटा जो है हमें कुछ पता होना चाहिए। जैसे स्पीड ऑफ लाइट नहीं दिया होगा कहीं ना कहीं, तो वो ऑलरेडी हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं इसलिए हमें याद है। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं सैटेलाइट्स का spatial resolution, कुछ सैटेलाइट्स मैं अपने चैनल पर टेलीग्राम पर भी मैंने इनका, अ, लिस्ट प्रोवाइड किया हुआ है, तो आप वहाँ से ये चीज़ें याद कर सकते हो, इंपॉर्टेंट है, gate एग्जाम में नहीं दी जाती हैं बट इनका यूज होता है हमारे पास numericals में। या फिर आप एम एस क्यू देखोगे, मल्टीपल सेलेक्ट क्वेश्चन, उसमें भी उनका यूज होता है। तो कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हमें पता होनी चाहिए, ठीक है। जैसे इस क्वेश्चन में हमारे पास, इस क्वेश्चन में क्या है कि नंबर ऑफ सेल्स पूछे गए हैं require to cover an area. Area जो ग्राउंड पर कवर कर रहे हैं वो नाइन स्क्वायर किलोमीटर कवर कर रहा है एस्टा जी डी एम। तो हमारे पास एक मतलब टोटल नंबर ऑफ सेल्स कितनी होंगी उसके अंदर, तो इसके लिए हमें क्या spatial resolution पता होना चाहिए एस्टा जी डी एम का, वो कितना होता है, थर्टी मीटर होता है हमारे पास, ठीक है। अगर हमें spatial resolution नहीं पता है तो हम ये क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाएंगे। तो इस क्वेश्चन में सिंपल है, एरिया दे रखा है हमारे पास A naught nine square kilometre, तो इसको मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट कर लिया। एक किलोमीटर में टेन की पावर थ्री मीटर होता है, मतलब थाउजेंड मीटर होता है। तो नंबर ऑफ सेल्स पूछा गया, नंबर ऑफ सेल्स पता ही है हमारे पास कि जैसे रिजोल्यूशन क्या होता है हमारे पास, अगर देखा जाए तो रिजोल्यूशन होता है कि जितना एरिया ग्राउंड पर कवर हुआ है या जितना पार्ट जो है ग्राउंड पर कवर हुआ है उतना कितना पिक्सल में कवर हो रहा है। एक्चुअली स्केल होता है, रिजोल्यूशन होता है कि एक पिक्सल ने ग्राउंड पर कितना एरिया कवर किया, वो रिजोल्यूशन होता है हमारे पास, ठीक है। जैसे thirty metre by thirty metre, ये हमारे पास जो थर्टी मीटर है वो हमारे पास रिजोल्यूशन है कि एक पिक्सल ने ग्राउंड पर कितना पार्ट कवर किया है हमारे पास, ठीक है। तो हमारे पास क्या है कि एस्टा जी डी एम के लिए spatial resolution थर्टी मीटर, इसका मतलब एक पिक्सल जो कवर करेगी वो thirty metre by thirty metre का एरिया कवर करेगी। तो thirty metre by thirty metre मतलब कि नाइन हंड्रेड स्क्वायर मीटर वो एक पिक्सल कवर करेगी। और हमें टोटल कितना कवर करना है, नाइन इंटू टेन की पावर सिक्स मीटर स्क्वायर कवर करना है। तो सिंपल सा मैथमेटिक्स है कि नाइन इंटू टेन की पावर सिक्स कवर करना है और एक पिक्सल हमारे पास नाइन इंटू टेन की पावर टू मतलब nine hundred metre square cover हो रहा है। तो टोटल नंबर ऑफ सेल्स कितनी चाहिए, टेन थाउजेंड चाहिए। सिंपल सा है, बस हमें एक चीज़ पता होनी चाहिए थी इसमें कि एस्टा जी डी एम का spatial resolution कितना होता है, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन है हमारे पास कि calculate the temperature in degree Celsius. ये चीज़ याद रखनी है, मैं बार बार बोल रहा हूँ क्योंकि gate एग्जाम में आता हुआ क्वेश्चन भी गलत हो जाता है, जल्दीबाजी में हम आंसर दे देते हैं, लेकिन यूनिट पर ध्यान देना है हमारे पास। तो हमारे पास temperature of an object with radiant energy, हमारे पास रेडिएंट एनर्जी गिवन है तो टेम्परेचर निकालना है उसका। अब ये कौन से टॉपिक से क्वेश्चन है, ये हमारे पास stefan-boltzmann law से। जैसे हमने उसके पार्ट में देखा था, जैसे ग्राफ देखा था डिफरेंट डिफरेंट टेम्परेचर पे, जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ रहा था वैसे वैसे कर्व बढ़ रहा था हमारे पास, तो जो स्पेस कवरेज था वो बढ़ रहा था। तो वो किसका लॉ था हमारे पास? stefan-boltzmann law था। मतलब कि जो रेडिएंट एनर्जी होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है टेम्परेचर की पावर फोर का। अब ये जो प्रोपोर्शनल कांस्टेंट होता है वो stefan-boltzmann कांस्टेंट होता है सिग्मा। सिग्मा की वैल्यू कितनी होती है ये याद करने वाली चीज़ है, हो सकता है ना दे, हो सकता है गिवन भी हो हमारे पास, बट ये चीज़ याद रखनी है कि सिग्मा जो stefan-boltzmann कांस्टेंट है वो है फाइव पॉइंट सिक्स सेवन या फिर five point six nine seven into ten की power minus eight watt per metre square पर केल्विन की पावर फोर। तो इसका जितना भी थ्योरी पार्ट है, जो इम्पोर्टेंट पार्ट है हमारे पास, क्योंकि Remote sensing से रिलेटेड बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बहुत वेटेज भी है Remote sensing का। तो थ्योरी पार्ट हमने पूरा वीडियो लेक्चर में देखा है, इस वीडियो में हम सिर्फ numericals देख रहे हैं। तो इसमें क्या है, सिंपल है हमारे पास, रेडिएंट एनर्जी दे रखी है हमारे पास। अब यूनिट क्या है, किलो वाट पर सेंटीमीटर स्क्वायर है, और हमारे पास फॉर्मूला में पता है E is equal to proportional constant, क्योंकि E is directly proportional to T की पावर फोर, टेम्परेचर की पावर फोर होता है। तो E is equal to proportional constant stefan-boltzmann constant into ten की पावर फोर। और इस सिग्मा की जो यूनिट है वो है watt per metre square per kelvin की पावर फोर। ठीक है, तो जब इसको सॉल्व करेंगे हम तो हमें क्या है, जो टेम्परेचर मिलेगा, पहले तो हमने रेडिएंट एनर्जी को कन्वर्ट कर लिया वाट पर मीटर स्क्वायर के अंदर, ठीक है। अगर यूनिट यूनिट मैच करोगे, वाट पर मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट किया इसको, तो जब कन्वर्ट करोगे तो किलो वाट को टेन की पावर थ्री से मल्टीप्लाई वाट आ जाएगा, सेंटीमीटर स्क्वायर को करोगे तो टेन की पावर माइनस फोर, ऊपर जाएगा तो प्लस फोर। इसका मतलब है कि आप इस यूनिट को इंटू टेन की पावर सेवन कर दोगे तो वाट पर मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट हो जाएगी रेडिएंट एनर्जी। तो जब टेम्परेचर निकालोगे इस फॉर्मूले से तो जो टेम्परेचर मिलेगा वो केल्विन में मिलेगा, लेकिन आंसर ये नहीं होगा हमारे पास, आंसर होगा ये वाला, क्योंकि हमें डिग्री सेल्सियस में आंसर पूछा गया है। तो केल्विन से two seventy three point one five minus कर दोगे टेम्परेचर को तो डिग्री सेल्सियस में आ जाएगा। तो three hundred minus two seventy three point one five total twenty six point eight five degree Celsius हमारे पास टेम्परेचर हो जाएगा, आंसर हो जाएगा हमारे पास। ठीक है, ये प्लस का है, ठीक है, twenty six point eight five degree Celsius, ये हमारे पास आंसर फोर के आगे का है, डैश है हमारे पास। अब नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। देख रहे हो आप, हमारे पास stefan-boltzmann law भी ले लिया हमने, जितना भी पार्ट हमने कवर किया है, जो भी हमारे पास gate syllabus के अंदर है Remote sensing, वो सारे क्वेश्चन इसमें मिलेंगे। अब अगला क्वेश्चन जो है वो हमारे पास है, calculate the computer memory required to store an image of five hundred twelve into five hundred twelve. ये हमारे पास क्या है, पिक्सल्स हैं, five hundred twelve by five hundred twelve of eight bits. और हमारे पास क्या है कि ये जो एट बिट है वो एक पिक्सल का साइज़ है, ठीक है। तो हमारे पास टोटल नंबर ऑफ पिक्सल कितनी हो गई, five hundred twelve into five hundred twelve, और एक पिक्सल साइज़ कितना हो गया, एट। टोटल कितना स्टोरेज चाहिए होगा, इतना स्टोरेज चाहिए होगा। लेकिन हमारे पास आंसर अगर एम बी में देना है तो बिट्स को हमारे पास कन्वर्ट करना पड़ेगा एम बी के अंदर, ठीक है। सिंपल सा फॉर्मूला है, और उतनी हमारे पास स्टोरेज चाहिए, computer memory चाहिए हमारे पास। तो गिवन क्या हमारे पास five by twelve by five twelve by five twelve का हमारे पास इमेज साइज है, एट बिट्स का एक पिक्सल साइज है। तो मेमोरी साइज रिक्वायर्ड कितना हो गया हमारे पास, five by twelve, five hundred twelve, five hundred twelve into eight, total इतना बिट्स हो गया हमारे पास। अब एम बी में कन्वर्ट करना है तो क्या होता है, हमें पता है कि एक बाइट में एट बिट्स होते हैं हमारे पास, तो इसको डिवाइडेड बाई एट किया इस क्वांटिटी को, इस क्वांटिटी को डिवाइडेड बाई एट किया तो हमारे पास बाइट्स में आ गया, ठीक है। और बाइट्स को हमने थाउजेंड से डिवाइड कर दिया तो के बी में आ गया, और फिर अगेन हमने थाउजेंड से डिवाइड कर दिया तो वो एम बी में आ गया। तो वैसे ही हमने इतने बिट्स आया, डिवाइडेड बाई एट किया बाइट्स आ गया, डिवाइडेड बाई थाउजेंड किया के बी आ गया, इसको डिवाइडेड बाई थाउजेंड कर दिया तो एम बी में आ गया। बाइनरी में क्या होता है हमारे पास, एक K B is equal to eight bytes तो होते हैं, लेकिन एक एम बी जो होता है वो one zero two four K B होता है हमारे पास, ठीक है। तो वो बाइनरी में ना पूछ के हमने डायरेक्ट थाउजेंड से डिवाइड करके कन्वर्ट कर दिया हमने, तो point two six two M B होता है। हो सकता है ऑप्शन में ये आंसर ना मिले तो divided by one zero two four K B होता है वन एम बी में, तो उसको वन जीरो टू फोर से डिवाइड करोगे तो आंसर शायद ऑप्शन में मिल जाए, बट हो सकता है कि आंसर यही है तो मतलब कि डायरेक्टली थाउजेंड से डिवाइड किया हुआ है। तो हमारे पास इसका जो आंसर है, जो साइज computer memory स्टोरेज चाहिए वो है point two six two M B में चाहिए। फिर अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास सिक्स क्वेश्चन, जो इसमें क्या हमारे पास for a push broom sensor the following details are given. क्या क्या डिटेल दी गई है हमारे पास, number of detectors two thousand, height above the ground seven hundred, means altitude H दे रखा है सेवन हंड्रेड किलोमीटर, और I F O V instantaneous field of view दे रखा है हमारे पास, ठीक है। ये I F O V दे रखा है zero point double zero one. फिर हमारे पास क्या swath पूछा गया है, तो जैसे कि हमने देखा था पुश ब्रूम सेंसर जो होता है वो हमारे पास अलोंग द ट्रैक सेंसर होता है। अलोंग द ट्रैक सेंसर है, ऊपर सैटेलाइट है, सेंसर है, वो इसको कवर करता जा रहा है, ठीक है। तो ये जो हमारे पास है वो हमारे पास swath विड्थ होती है, और जो एक इंस्टेंटेनियस फील्ड ऑफ व्यू होता है वो एक पिक्सल साइज को जो एक डिटेक्टर कवर करता है हमारे पास। जैसे ये होता है नंबर ऑफ डिटेक्टर्स होते हैं, ये ग्राउंड को कवर कर रहे हैं हमारे पास, तो एक detector instantaneous field of view होता है और वो एक पिक्सल साइज को हमारे पास नीचे ग्राउंड पर कवर करता है। तो swath विड्थ निकालने के लिए हमारे पास नंबर ऑफ डिटेक्टर्स, जितने नंबर ऑफ डिटेक्टर्स होंगे उतना ही हमारे पास ग्राउंड का कवरेज रहेगा। तो नंबर ऑफ डिटेक्टर्स इनटू का जितना एक ग्राउंड पर कवर हो रहा है हमारे पास, मीन्स एक पिक्सल साइज कितना कवर कर रहा है ग्राउंड पर, उतना, अ, साइज अगर हम निकाल लेते हैं तो वो हमारे पास swath विड्थ दे देगा जितने नंबर ऑफ डिटेक्टर्स हैं। तो जैसे कि हमने, अ, अलोंग ट्रैक सेंसर में देखा था, जो उसका फेनोमेनन होता है उसी बेसिस पर निकालते हैं। तो एक डिटेक्टर कितना कवरेज करता है वो डिपेंड करता है उसके I F O B पे, ठीक है। तो हमें I F O B given है, उसके अलावा हमारे पास I F O B into altitude होता है, तो उतना ये डिस्टेंस कवर करता है, और इंटू नंबर ऑफ डिटेक्टर कर देंगे तो swath विड्थ निकल जाएगी। तो हमने वही किया इसमें, नंबर ऑफ डिटेक्टर्स पता है हमें, हाइट पता है, I F O B पता है, swath विड्थ निकालनी है। तो I F O B को सबसे पहले डिग्री से हमने रेडियन में कन्वर्ट किया, पाई बाई वन एट्टी से मल्टीप्लाई करके I F O B radian में निकाल लिया। spatial resolution होता है जो हम कह रहे हैं कि कितना एक डिटेक्टर विड्थ को कवर करेगा, वो spatial resolution कहलाता है। वो क्या होता है, तो spatial resolution हो गया वहाँ पर I F O B into H, H क्या एल्टीट्यूड। तो I F O B को रेडियन में और एच को हमने मीटर में कन्वर्ट किया, तो जो spatial resolution आया वो 19.54। इसका मतलब है ये एक डिटेक्टर ने ग्राउंड पे कवर किया है हमारे पास। और swath विड्थ क्या है, टोटल नंबर ऑफ डिटेक्टर्स ने कितना ग्राउंड पे कवर किया है। तो spatial resolution जो एक डिटेक्टर ने कवर किया into number of detectors 19.54 into 2000, तो टोटल कितना आ गया हमारे पास, अ, 39.08 किलोमीटर। क्योंकि हमें ध्यान देना है कि यूनिट किस में पूछी गई है, किलोमीटर में, और up to 2 decimal points. तो आंसर कितना हो गया, 39.08 किलोमीटर हमारे पास आंसर आ गया। ये तो मीटर में आया, डिवाइडेड बाई 1000 कर देंगे तो किलोमीटर में आ जाएगा, ठीक है। फिर हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है 7, उसमें क्या है, टेम्परेचर पूछा गया डिग्री सेल्सियस में up to 2 decimal points, ठीक है। इस टाइप से ही पूछा जाता है gate एग्जाम में, उसी बेसिस पे मैंने ये क्वेश्चंस प्रोवाइड किया। Of an object with peak emittance given है हमारे पास wavelength of 10.2 micrometer. तो हमारे पास क्या गिवन है, वेवलेंथ गिवन है, टेम्परेचर निकालना है। तो हमें क्या सोचना है, ऐसा फॉर्मूला सोचना है जिसमें टेम्परेचर और वेवलेंथ का रिलेशन हो। तो ये कहाँ से मिला हमें, Wein's displacement law से। जब हमने पढ़ा था, जैसे stefan-boltzmann law था उसी के साथ Wein's displacement law था जो उस डायग्राम को रिप्रेजेंट कर रहा था। इसमें Wein's displacement law कहता है कि जो पीक एमिटेंस होता है वेवलेंथ, वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है टेम्परेचर के। कहने का मतलब है कि जब टेम्परेचर बढ़ता है तो जो वेवलेंथ एमिट होती हैं वो शॉर्ट वेवलेंथ एमिट होती है हमारे पास, और जैसे जैसे टेम्परेचर कम होता है हमारे पास हाई वेवलेंथ रेंज जो है हमारे पास एमिट होती है। तो ये Wein's displacement law था, और उसने फॉर्मूला दिया था कि लैम्डा मैक्स जो होता है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है टेम्परेचर के, ठीक है। जब लैम्डा इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टेम्परेचर है तो इसका एक हमारे पास कोई constant, uh, proportional, inversely proportional constant रहेगा जो है बी, और बी की वैल्यू हमारे पास कितनी है, सिंपली फॉर्म में याद रखनी है तो 2898 माइक्रोमीटर इंटू केल्विन, ठीक है। अब हमारे पास क्या है, सिंपल है, अब तो हो जाएगा सॉल्व। पर इसमें एक और चीज़ ध्यान देनी है कि जो टेम्परेचर निकलेगा वो किसमें निकलेगा, केल्विन में निकलेगा, क्योंकि ट-, जो प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट है, वो हमारे पास माइक्रोमीटर इंटू केल्विन है। तो जब हम इसको माइक्रोमीटर इंटू केल्विन में पुट करेंगे तो ये हमारे पास जो आंसर निकलेगा वो केल्विन में निकलेगा। तो ये चीज़ें ध्यान देने वाली हैं, जिससे छोटी-छोटी सिली मिस्टेक्स ही हमारे पास gate में भारी पड़ जाती हैं हमारे पास। तो सिंपल है, बी की वैल्यू हमें पता है 2898 माइक्रोमीटर केल्विन, और लैम्डा मैक्स हमारे पास 10.2 माइक्रोमीटर, इससे 284.12 केल्विन आ गया। केल्विन से हमने 273.15 माइनस का कर लिया तो टेम्परेचर जो है वो डिग्री सेल्सियस में आ गया जो पूछा गया है, और दो यूनिट दो डेसिमल तक पूछा गया तो 10.97 डिग्री सेल्सियस आंसर हो गया हमारे पास। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। एट्थ क्वेश्चन भी सिंपल है, हमें पता है कि पहले पढ़ लेते हैं क्या है क्वेश्चन कि how many number of pixel values, pixel values है, नंबर ऑफ पिक्सल्स नहीं है, number of pixel values may have an image of 8 bit size, मतलब कि एक पिक्सल जो है कितने, अ, values, number of pixel values रख सकता है, ठीक है। तो ये डिपेंड, ये हमारे पास किससे रिलेटेड क्वेश्चन है, रेडियोमेट्रिक रिजोल्यूशन से, ठीक है, रेडियोमेट्रिक रिजोल्यूशन से। अभी इसका फॉर्मूला होता है कि 8 बिट साइज है हमारे पास, तो 2 की पावर 8 कर दीजिए तो उतनी रेंज तक हम जा सकते हैं, 0 से 255 जाएगा, 2 की पावर 8 कितना हो गया, 256 हो गया। मतलब कि नंबर ऑफ पिक्सल वैल्यूज हमारे पास 0 से लेकर 255 तक हो सकती हैं, मतलब टोटल नंबर ऑफ वैल्यूज कितनी हो सकती हैं, 256 हमारे पास वैल्यूज हो सकती हैं। तो सिंपल सा है रेडियोमेट्रिक रिजोल्यूशन का है कि four an image of 8 bit size, number of pixel value 2 की पावर एन होता है, एन एट मतलब एन बिट साइज की अगर कोई भी इमेज है तो 2 की पावर एन हमारे पास सिंपल फार्मूला होता है। तो अगर 6 बिट है तो 2 की पावर 6, 4 बिट है 2 की पावर 4, तो 8 बिट है यहाँ पे हमारे पास, 2 की पावर 8 कितना, 256। 256 का मतलब है 0 से लेके 255 वैल्यूज हमारे पास हो सकती हैं, total number of 256 values हो सकती हैं हमारे पास। सिंपल था। अब नाइन्थ क्वेश्चन है हमारे पास, तो ये जो नाइन्थ क्वेश्चन है वो हमारे पास इंपॉर्टेंट जो रेडियोमेट्रिक टर्मिनोलॉजी हमने पढ़ी थी, irradiance, एक्जिटेंस, तो उसी के बेसिस पर है हमारे पास। इसमें दो पार्ट हैं। पहली चीज़ पूछी गई है हमारे पास irradiance, irradiance कितना है हमारे पास, ये 25 सेंटीमीटर डिस्टेंस है, ठीक है, from the flash light front video. And second पूछा गया हमारे पास radiant intensity कितनी होगी, ठीक है। तो सबसे पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं कि in a simple flash light a concave mirror reflects light from a small bulb with radiant power. Radiant power given है हमारे पास phi is equal to 200 milli watt into a divergent cone. Figure हमें दे रखा है जैसे इस डायग्राम में कि ये हमारे पास बल्ब है, यहाँ से कॉनकेव मिरर से रिफ्लेक्ट की गई है और 25 सेंटीमीटर डिस्टेंस पे हमारे पास एक सर्कल बनाती है, क्योंकि ये तो हमारे पास साइड व्यू है, ठीक है, एक तरीके से साइड व्यू है। अगर हम फ्रंट व्यू देखते हैं तो यहाँ पे एक सर्कल बनेगा, एक सर्कल बनेगा, उस सर्कल का डाया जो दे रखा है वो हमारे पास 10 सेंटीमीटर दे रखा है। रेडियस कितना हो गया, 5 सेंटीमीटर हो गया, ठीक है। So assuming that the mirror reflects without any losses, तो कोई लॉस नहीं होता हमारे पास। ये uniform distribution of power over the cone is generated, तो ये कोन के फॉर्म में जा रही है हमारे पास, ये कोन बनेगा हमारे पास, ठीक है। और कोई भी लॉसेस नहीं होता तो सिंपल फॉर्मूला में कोई लॉस नहीं दिखाएंगे हम। At a distance of 25 centimetre from the flash lights front window the whole radiant power impinges on a circle with a 0.05 metre radius, मतलब 5 सेंटीमीटर का रेडियस है। टोटल डाया कितना हो गया, 10 सेंटीमीटर का। एट अ फ्रंट विंडो से हमारे पास कितना है, 25 सेंटीमीटर डिस्टेंस है। तो ये हमारे पास लाइट सोर्स है हमारे पास। तो जब इसका ये बैक कोन बनाया जाएगा तो ये एक्स डिस्टेंस पे कुछ बनेगा जो हमें गिवन नहीं है, जो हमें पता नहीं है, बाकी चीज़ें हमें पता है। अब क्या हमारे पास निकालना क्या है पहले वो देख लेते हैं। सबसे पहले कैलकुलेट the irradiance, यहाँ पे हमारे पास 25 सेंटीमीटर से कितना irradiance होगा, ठीक है, वो निकालना है हमारे पास। उसके बाद फ्लैश लाइट की जो radiant intensity होगी वो कितनी होगी, ठीक है। अब हमें पता है कि irradiance जो होता है वो हमारे पास पावर कितना गिरा, मीन्स what पर मीटर स्क्वायर होता है कि power divided by the area, कितने एरिया पे गिरेगा तो उसका irradiance हो जाएगा हमारे पास। और जो फ्लैश लाइट की radiant intensity होगी वो होती है वॉट पर स्टेरेडियन, मतलब कि किस एंगल से वो निकली फ्लैश लाइट से। तो मतलब कि ये जो एंगल रहेगा हमारे पास ये जो एंगल रहेगा फाई, इससे ओम से डिनोट किया, तो आई हमारे पास क्या पावर हो गया। पावर को अगर आप आ, मैंने किससे रिप्रेजेंट किया है, क्योंकि रिप्रेजेंटेशन एक ही होना चाहिए फाई से, क्योंकि उन्होंने ऑलरेडी फाई से किया हुआ था तो मैंने भी फाई से किया है। तो हमें पता है कि अगर हम फाई तो हमें गिवन है, फाई कितना है टू हंड्रेड मिली वाट है, मिली को चेंज किया हमने वाट में तो टेन की पावर माइनस थ्री वाट, इसका मतलब कितना है पॉइंट टू जो वाट है वो पावर गिवन है हमारे पास, ठीक है, ये याद रखना है। पावर गिवन है, irradiance निकालने के लिए हमारे पास क्या है, इसका एरिया से डिवाइड करना पड़ेगा, क्योंकि टोटल एरिया कितना हुआ पाई आर स्क्वायर हुआ, आर कितना है इसका रेडियस वो है हमारे पास zero point zero five metre, मतलब कि फाइव सेंटीमीटर। तो सिंपल है, रेडियन irradiance निकल जाएगा। लेकिन सेकंड जो पार्ट है हमारे पास फ्लैट फ्लैश लाइट इरेडि जो radiant intensity निकालना है उसके लिए हमारे पास स्टेरेडियन मीन्स सॉलिड एंगल निकालना पड़ेगा हमारे पास। सॉलिड एंगल निकालने के लिए क्या होगा कि जिस एरिया पे ये गिर रही है उसको हम डिवाइड करेंगे ये जो डिस्टेंस का स्क्वायर है, मीन्स इसको आर वन मान लिया, आर वन की वैल्यू कितनी होगी हमारे पास एक्स प्लस ट्वेंटी फाइव, ठीक है। आर वन के स्क्वायर क्या हो गया हमारे पास एक्स प्लस ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर। तो उससे हम सॉलिड एंगल निकालेंगे और उसको पावर से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास radiant intensity निकल आएगी। उसके लिए हमारे पास एक्स की वैल्यू निकालनी पड़ेगी, और एक्स की वैल्यू कैसे निकालेंगे कि अब ये ट्रायंगल देखिए, एक ये ट्रायंगल हो गया हमारे पास, एक ये, दोनों कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल है हमारे पास। तो प्रॉपर्टी ऑफ ट्रायंगल से हम जो कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल होंगे उससे क्या निकाल लेंगे कि three divided by ten is equal to x divided by x plus twenty five. तो उससे एक्स की वैल्यू निकलेगी, उससे एंगल निकलेगा, एंगल से हमारे पास radiant intensity निकलेगी हमारे पास। तो सॉल्यूशन देखते हैं इसका। सबसे पहले हमारे पास क्या है कि गिवन है, उसको हमने वॉट में कन्वर्ट कर लिया, पॉइंट टू वॉट हो गया हमारे पास। उसके बाद रेडियंस, रेडियस गिवन है हमारे पास, irradiance निकालना है वॉट पर मीटर स्क्वायर में, और radiant intensity निकालनी है वॉट पर स्टेरेडियन में। तो हमारे पास ई इज इक्वल टू जो irradiance होता है is equal to five by A, means power हो गई हमारे पास point two watt divided by the pi r square. R radius कितना है फाइव सेंटीमीटर, क्योंकि जो सर्कल बनेगा सामने वो फाइव सेंटीमीटर का बनेगा, तो उससे रेडियंस निकलेगा हमारे पास। इसको सॉल्व करेंगे तो twenty five point four six watt per metre square. पहला पार्ट सिंपल है। सेकंड पार्ट जो है वो radiant intensity निकालनी है फ्लैश लाइट की। उसके लिए हमारे पास क्या है कि ये एरिया तो हमें पता है pi r square divided by ये वाला डिस्टेंस हमें निकालना पड़ेगा आर वन का स्क्वायर। इससे क्या एंगल निकलेगा, और एंगल को फाइव बाई एंगल करेंगे स्टेरेडियन ओम, तो हमारे पास फ्लैश लाइट की radiant intensity निकलेगी। अब एक्स की वैल्यू निकालने के लिए प्रॉपर्टी ऑफ ट्रायंगल लगाया हमने। प्रॉपर्टी ऑफ ट्रायंगल के अकॉर्डिंग क्या हुआ हमारे पास, सिमिलर ट्रायंगल से एक्स ये डिस्टेंस डिवाइडेड बाई थ्री कर लीजिए, या फिर अगर मैं इस कन्वर्ट में करता हूँ तो x divided by R one मतलब कि x plus twenty five is equal to three divided by ten. तो प्रॉपर्टी ऑफ सिमिलर ट्रायंगल से हमारे पास इसको जब सॉल्व करेंगे तो एक्स की वैल्यू निकलेगी हमारे पास ten point seven one centimetre, मतलब कि point one zero metre, one zero seven metre. फिर हमारे पास जो एंगल रहेगा, area of circle is divided by the R one square, R one की value x plus point two five रहेगा। फिर इसको हमने मीटर मीटर में लिया है, ये भी फाइव सेंटीमीटर को कन्वर्ट कर दिया, इसको भी हमने मीटर में कर लिया है। तो ये जो एंगल निकलेगा वो स्टेरेडियन में निकलेगा zero point zero six one six steradian. तो radiant intensity कितनी हो जाएगी, फाइव बाई ओम हो जाएगा, point two is divided by point zero six one six steradian. तो इंटेंसिटी की value three point two four five watt per steradian. तो ये आंसर हो जाएगा हमारे पास, ठीक है। तो ये हमारे पास बेसिक टर्मिनोलॉजी है जो आपको पता होना चाहिए, इसका जो है बेसिक कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए। irradiance क्या है, देखिए यहाँ पे यूनिट नहीं दे रखी, वो तो मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ, इसलिए वाट पर मीटर स्क्वायर। तो इससे क्लियर हो जा रहा है कि पावर को डिवाइड करना है एरिया से। अब कौन से एरिया से डिवाइड करना है, जिस पे वो, जिस बॉल पे वो गिर रही है, कितना डाई का सर्कल बना रही है, उसका एरिया डिवाइड करेंगे irradiance के लिए। और radiant intensity मतलब किस इंटेंसिटी से ये लाइट जा रही है, तो उसके लिए एंगल चाहिए। तो एंगल चाहिए तो उसके लिए हमारे पास प्रॉपर्टी ऑफ सिमिलर ट्रायंगल लगाना पड़ेगा हमारे पास। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, टेंथ क्वेश्चन। ये तो बहुत सिंपल क्वेश्चन मैंने चूज़ किया क्योंकि gate एग्जाम में ऐसा नहीं है सिर्फ टफ क्वेश्चंस आते हैं, ईजी क्वेश्चंस भी आते हैं, वन मार्क्स के आते हैं, या फिर हमारे पास एन ई टी क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि बच्चे क्या है छोटी छोटी गलतियां कर देते हैं। एन ई टी में मतलब कि यूनिट में गलत कर देते हैं या पॉइंट में गलत कर देते हैं, डेसिमल्स में गलत कर देते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं। इसलिए सिंपल क्वेश्चन भी मैंने लिए हैं कि हमारा माइंड क्या सिर्फ टफ करने में ना रह जाए, ईजी क्वेश्चन को हम भी गलत करके आ जाएं। हमने ये बचपन में पढ़ा था नाइन्थ टेंथ क्लास में कि frequency निकालनी है हमारे पास गीगा हर्ट्ज में। अब बच्चों को ये नहीं पता कि गीगा हर्ट्ज में कितनी टेन की पावर होती है, तो वहाँ पर गलत हो जाता है। तो इसमें हम देख लेते हैं, मैं बता भी दूंगा कोई कौन सा कितना होता है। तो सबसे पहले चलते हैं, निकालना क्या है, frequency निकालनी है गीगा हर्ट्ज में। वेवलेंथ हमारे पास गिवन है सेवन पॉइंट फाइव मिलीमीटर। मिलीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करना आसान है, टेन की पावर माइनस थ्री से कर देंगे, निकल जाएगा। सबसे पहले ये फॉर्मूला हमने बचपन से पढ़ा है कि C is equal to nu lambda होता है, न्यू frequency होती है और हमारे पास लैम्डा वेवलेंथ होता है, और सी के हमारे पास वेलोसिटी ऑफ लाइट होती है जो कांस्टेंट होती है थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड।
अब ये मीटर में तो हमारे पास वेवलेंथ को मीटर में लेंगे तो वो हमारे पास हर्ट्ज में आ जाएगी। पर सेकंड क्या होता है हमारे पास, हर्ट्ज होता है, ठीक है। तो इसको हमने क्या C is equal to value put की, लैम्डा की वैल्यू पुट की मीटर में, ये मीटर पर सेकंड में, पर सेकंड मतलब कि हर्ट्ज होता है, तो न्यू क्या frequency आ गई। अब टेन की पावर एट जो होता है वो गीगा होता है, सॉरी टेन की पावर नाइन जो होता है वो गीगा होता है। तो फोर्टी इंटू टेन की पावर नाइन हर्ट्ज जो हो गया वो फोर्टी गीगा हर्ट्ज हो गया। अगर बच्चों को नहीं पता है तो बता देता हूँ, जैसे मीटर हो गया, किलोमीटर हो गया, तो हमारे पास ये क्या किलो हो गया, ठीक है, जो कि टेन की पावर थ्री होता है मीटर में। फिर वैसे ही हमारे पास, अ, मेगा होता है, मेगा जो होता है वो टेन की पावर सिक्स मीटर होता है, मेगा मीटर अगर देखा जाए तो, या मेगा की जो वैल्यू होती है वो टेन की पावर सिक्स होती है अगर सिंपल भाषा में किया जाए तो। तो फिर से चलते हैं, जैसे किलो हो गया, किलो टेन की पावर थ्री होता है, मेगा हो गया, मेगा जो होता है वो टेन की पावर सिक्स होता है। मेगा के बाद आता है गीगा, जो पूछा गया है इसमें, वो होता है टेन की power nine. Mega, giga, tera, peta और एक्सा। तो तीन पावर बढ़ाते जाइए बार बार। ये टेन की पावर ट्वेल्व होता है, ये टेन की पावर फिफ्टीन होता है और ये टेन की पावर एटीन होता है। इतना ज़्यादा नहीं पूछते हैं, मोस्टली हमारे पास किलो, मेगा और गीगा मैक्सिमम यहीं तक पूछते हैं, टेरा, पेटा, एक्सा नहीं पूछा जाता है। और अगर नेगेटिव में देखा जाए तो हमें पता ही है मिलीमीटर, मिली होता है, ठीक है, फिर हमारा जो कि टेन की पावर माइनस थ्री होता है, माइक्रो होता है टेन की पावर माइनस सिक्स होता है, नैनो होता है टेन की पावर माइनस नाइन होता है। तो यही मोस्टली पूछे जाते हैं। वेवलेंथ होगी, नैनो तक हम रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये चीज़ें आपको आनी चाहिए, इंपॉर्टेंट है, छोटी छोटी चीज़ें हैं, बट इससे क्वेश्चन सॉल्व होने में बहुत हेल्प होती है। तो ये सिंपल क्वेश्चन भी मैंने इसीलिए बताया था कि लिया था कि ये यूनिट्स भी मैं आपको कन्वर्जन बता सकूँ, ठीक है। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, इलेवन क्वेश्चन। ये भी एक इजी क्वेश्चन है। इसमें क्या है हमारे पास, if a cell of D E M digital elevation model is having thirty metre resolution, मतलब कि एक सेल का जो रिजोल्यूशन है वो थर्टी मीटर है, तो ये इधर भी थर्टी मीटर कवर करेगी और इधर भी थर्टी मीटर कवर करेगी ग्राउंड के ऊपर। How much ground area it will represent, तो एरिया कितना हो गया, मतलब कि ये जो रिजोल्यूशन है वो है कि एक पिक्सल ग्राउंड पे कितना कवर कर रही है। तो स्क्वायर में है पिक्सल थर्टी मीटर हो गया इधर से, थर्टी मीटर हो गया इधर से। स्क्वायर का एरिया कितना होता है, ए स्क्वायर, ए कितना है साइड, साइड कितनी है थर्टी मीटर, तो ग्राउंड पर कितना कवर करेगी वो thirty metre into thirty metre, total कितना कवर करेगी नाइन हंड्रेड मीटर स्क्वायर। कितना सिंपल था, बट यही क्वेश्चन हमारे पास gate में आड़ लगते हैं क्योंकि उस वक्त मेंटलिटी ऐसी होती है, डर लगा रहता है। बट सिंपल क्वेश्चन सच में सिंपल होते हैं, अच्छे से पढ़ना है और अच्छे से सॉल्व करना है, सिंपल क्वेश्चन है।
तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, ट्वेल्थ क्वेश्चन। ट्वेल्थ क्वेश्चन भी हमारे पास स्कैनिंग से रिलेटेड है कि पुश ब्रूम सेंसर के अंदर नंबर ऑफ डिटेक्टर्स पता है हमें 3000, height of above the ground altitude पता है 900 किलोमीटर, सैटेलाइट का एल्टीट्यूड है above the earth surface. Swath width दे रखी है हमारे पास इसमें 30 किलोमीटर, ठीक है। और spatial resolution पूछा है सेंसर का, जैसे कि मैंने आपको बताया था वही सेम कॉन्सेप्ट यहाँ पे लगेगा कि हमारे पास swath विड्थ मान लीजिए 30 किलोमीटर है। swath विड्थ है कि जितने भी हमारे पास डिटेक्टर्स रहते हैं वो ग्राउंड पर कितना कवर कर रहे हैं। तो एक मतलब कि ये जो टोटल 30 किलोमीटर है वो कितने नंबर ऑफ डिटेक्टर्स ने कवर किया है, 3000 डिटेक्टर्स ने, ठीक है। मीटर नहीं आएगा, नंबर रहता है हमारे पास 3000। और जो एक डिटेक्टर होता है वो जितना ग्राउंड पर कवर करता है वो spatial resolution कहलाता है हमारे पास। तो ऑब्वियसली है कि जो स्पेक्ट्रल है, सॉरी ये जो swath विड्थ है हमारे पास वो spatial resolution से रिलेटेड है। तो देखा जाए तो जो 30 किलोमीटर है वो कितने नंबर ऑफ डिटेक्टर्स ने किया, 3000 ने किया है। तो ये क्या निकल गया कि एक डिटेक्टर कितना ग्राउंड पर कवर करेगा, वही हमारे पास spatial resolution होता है। तो वही चीज़ हमें इस फॉर्मूले में निकालनी है। क्वेश्चन तो ऐसे लग रहा है जैसे कि पता नहीं कितना बड़ा सॉल्यूशन होगा इसका। अगर इसको आप मन में ही सॉल्व करेंगे तो कितनी ईजिली हो जाएगा। मतलब कि 30 को मीटर में कन्वर्ट किया किलोमीटर को 1000 से मल्टीप्लाई करके divided by number of detectors कर दिया तो कितना आ गया, ये 10 आ गया। और ये 10 मीटर क्या है, क्योंकि हमने इसको मीटर में कन्वर्ट कर दिया ना, तो ये 10 मीटर है जो एक डिटेक्टर कवर करेगा और वही हमारे पास spatial resolution होता है। तो आंसर कितना हो जाएगा, 10 मीटर। देखने में बड़ा क्वेश्चन लग रहा है, लेकिन जब इसका बेसिक कॉन्सेप्ट हमें पता होगा तो वो बहुत ईजी लगेगा हमारे पास। सिंपल है, गिवन है हमारे पास, नंबर ऑफ डिटेक्टर्स है, height of above the ground है, swath विड्थ गिवन है हमारे पास, spatial resolution निकालना है। तो spatial resolution क्या होता है, swath on the ground is divided by the number of detectors. अगर सीधा फॉर्मूला जाना है, लेकिन बेसिक कॉन्सेप्ट मैंने आपको बता दिया कि एक डिटेक्टर कितना ग्राउंड पर कवर कर रहा है वो spatial resolution होता है, ठीक है। और swath विड्थ क्या है कि टोटल नंबर ऑफ डिटेक्टर्स कितना ग्राउंड पर कवर कर रहे हैं वो swath विड्थ होती है। तो सिंपल है हमारे पास मीटर में कन्वर्ट करके उससे एक डिटेक्टर द्वारा जितना ग्राउंड पर कवरेज रहेगा वो spatial resolution कहलाएगा। वो कितना आ गया, 10 मीटर आ गया हमारे पास, आंसर हो गया, ठीक है। तो सिंपल था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हमारे पास 13। ये थोड़ा ट्रिकी क्वेश्चन है। ट्रिकी इसलिए क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें दे रखी हैं, कौन सा यूजफुल है कौन सा नहीं है, तो वो चीज़ देखनी है। जैसे प्रीवियस क्वेश्चन में भी हमारे पास हाइट ऑफ ग्राउंड का कोई मतलब यूज़ नहीं था, बट हमने इससे पहले जो पुश ब्रूम सेंसर का जो एग्जाम्पल लिया था उसमें हाइट ऑफ ग्राउंड का यूज़ था।
ठीक है, तो हमें ये पता होना चाहिए कि, अ, कौन सा डेटा हमारे पास यूजफुल है। जैसे इसमें ये जो स्केल दे रखा है उसका कोई यूज़ नहीं है, क्योंकि इसके बिना ही हमारे पास ये जो गिवन है उससे ही हमारे पास क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। कैसे, इस क्वेश्चन को पढ़ते हैं पहले। इसने बोला है कि how many number of cells of a 30 metre spatial resolution D E M digital elevation model would be required to cover a one is to fifty thousand topographic map. जैसे टोपोग्राफिक मैप्स होते हैं उसका स्केल है, और वो इस स्केल का कितना होता है हमारे पास जनरली कवर करता है वो 15 minute by 15 minute cover करता है ऑफ सर्वे ऑफ इंडिया। और इसने बोला है, ये गिवन दे रखा है हमारे पास कि assume 1 minute is equal to 1.85 kilometre. ठीक है, ये हमारे पास मिनट में दे रखा है। कहने का मतलब है कि ये जो कवर कर रहा है मैप वो कितना है, 15 मिनट बाई 15 मिनट। तो इसको किलोमीटर में कन्वर्ट करना है तो इसको 1.85 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कन्वर्ट हो जाएगा किलोमीटर में, इसको भी 1.85 करेंगे किलोमीटर में। ठीक है, तो ये टोटल मैप है। हमसे पूछा number of cells, spatial resolution है 30 मीटर। तो जैसे हमने पहले जो कॉन्सेप्ट लगाया था वही सेम है कि ग्राउंड पे जो टोटल जो मैप कवर कर रहा है वो इतना स्क्वायर किलोमीटर करेगा, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो इतना स्क्वायर किलोमीटर करेगा। और जो एक सेल रिप्रेजेंट करेगी ग्राउंड का वो कितना कवर करेगी, spatial resolution अगर 30 मीटर है तो वो करेगी 30 मीटर बाई 30 मीटर, मतलब कि 900 स्क्वायर मीटर जो है एक सेल ग्राउंड पे कवर करेगी। और जो मैप जो टोटल ग्राउंड पे कवर कर रहा है वो इन दोनों का मल्टीपल कर रहा है। तो इसको इससे डिवाइड कर देंगे एक सेल से, नंबर ऑफ सेल्स निकल आएगा। तो कैसे सॉल्व किया हमारे पास देख लेते हैं क्या क्या गिवन है। spatial resolution, रिप्रेजेंटेटिव फैक्टर या, अ, फ्रैक्शन या फिर स्केल जो भी है मैप का, और टोपोग्राफी मैप का जो स्केल दे रखा है हमारे पास 15 मिनट बाई 15 मिनट, और एक मिनट की वैल्यू दे रखी है 1.85 किलोमीटर। एरिया कवरेज जो होगा टोपोग्राफी मैप से ग्राउंड के ऊपर, उसको हमने किलोमीटर स्क्वायर में कन्वर्ट किया, 15 मिनट इंटू 1.85, 15 मिनट इंटू 1.85, इतना किलोमीटर स्क्वायर। इसको मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट किया तो 10 की पावर 6 से मल्टीप्लाई कर दिया। ये हमारे पास मैप के द्वारा ग्राउंड पर कवरेज कितना है वो आ गया। और एक सिंगल सेल से ग्राउंड पर कवरेज कितना है वो उसके spatial resolution पर डिपेंड करता है, मतलब 30 मीटर बाई 30 मीटर मतलब 900 स्क्वायर मीटर हो जाएगा। और नंबर ऑफ सेल्स निकालना है तो टोटल ग्राउंड पर कवरेज कितना हुआ और एक सेल कितना कवर कर सकती थी, 900, टोटल इतना करना था, मीटर स्क्वायर में ये भी, ये भी मीटर स्क्वायर में, तो हमारे पास टोटल नंबर ऑफ सेल्स आ जाएगा 855625। मतलब हमें उस 15 मिनट बाई 15 मिनट मैप को कवर करने के लिए टोटल नंबर ऑफ सेल्स कितनी चाहिए होंगी, 8,55,625 नंबर ऑफ सेल्स चाहिए होंगी। तो ये हमारे पास आंसर हो गया।
अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो थोड़ा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि इसका कॉन्सेप्ट हमें पता होना चाहिए और जो फॉर्मूलाज है वो हमें पता होना चाहिए। अगर हमने ये क्वेश्चन समझ लिया अच्छे से तो जो SLAR से जो थोड़ा हैवी टॉपिक सा लगता है, जो इतना ईजिली समझ नहीं आता है, उससे रिलेटेड क्वेश्चन अपने आप हो जाएंगे, क्योंकि इसमें मैंने तीनों जो चीज़ें पूछी जा सकती हैं वो चीज़ ली है कि antenna horizontal beamwidth कितनी होती है, azimuth resolution और slant range resolution क्या होता है, कितना होगा इसका। SLAR है हमारे पास साइड लुकिंग अपर्चर रडार, तो इसके अंदर जो गिवन है हमारे पास सबसे पहले वो देख लेते हैं। माइक्रोवेव की frequency गिवन है हमारे पास, जनरली न्यू की वैल्यू गिवन है। एंटीना लेंथ गिवन है, जैसे एंटीना होता है हमारे पास उसकी ये विड्थ होती है और ये हमारे पास लेंथ होती है, ठीक है। Height above the ground given है, हाइट तो पता ही है सेंसर की above the surface, earth surface. Antenna vertical beam width given है हमारे पास, जैसे कि हमारे पास जब SLAR की वैल्यू देखते हैं तो उसमें दो एंगल होते हैं हमारे पास, एक लुक एंगल होता है हमारे पास और एक आ, दूसरे डिप्रेशन एंगल होता है। तो ये जो हमारे पास antenna vertical beamwidth है वो हमारे पास क्या लुक एंगल है हमारे पास। लुक एंगल क्या नीचे से होता है हमारे पास, जैसे ये कोई सेंसर है तो ये परपेंडिकुलर हुआ, तो यहाँ से जो ये स्कैन कर रहा है तो ये जो एंगल है वो हमारे पास लुक एंगल है, वही हमारे पास गिवन है antenna vertical beam width 60 degree, ठीक है। और पल्स विड्थ हमारे पास गिवन है, जिस टाइम के बाद वो जो पल्स का लेंथ है, पल्स विड्थ कहते हैं, जितने टाइम के बाद जाते हैं, जो टाइम डिफरेंस रहता है वो हंड्रेड नैनो सेकेंड्स है हमारे पास। इसका भी यूज है, जितनी भी चीज़ें गिवन है हमारे पास उन सबका यूज है हमारे पास, कहाँ पर कितना कैसे यूज है वो देख लेते हैं हमारे पास। तो इसमें हमें निकालना क्या है, हॉरिजॉन्टल बीम विड्थ निकालनी है हमारे पास डिग्री में, जो एंगल रहेगा वो कितना रहेगा सेंसर से, वो हॉरिजॉन्टल बीम विड्थ निकाल लेंगे हमारे पास, ठीक है, डिग्री में निकालना है। उसके बाद हमारे पास azimuth resolution निकालना है, और azimuth resolution जो होता है वो अलोंग ट्रैक रिजोल्यूशन रहता है, और ये जो slant range resolution निकालना है हमारे पास वो रेंज रिजोल्यूशन रहता है। अब क्या है, ये जो आपका अगर दिमाग में नहीं आ रहा है तो वीडियो के एंड में देखना, मैंने मतलब जो भी जहाँ से भी ये क्वेश्चंस लिए हैं उससे रिलेटेड थ्योरी पार्ट भी मैंने इसमें नीचे प्रोवाइड किया हुआ है। तो अगर इसका डायग्राम देखना चाहते हैं हम, सीधा इस पे चलते हैं सबसे पहले। तो जैसे ये था हमारे पास across the track and along the track. Along track resolution क्या है हमारे पास, ये जो अलोंग the track resolution है वो है हमारे पास, ये जो अलोंग ट्रैक रिजोल्यूशन है आर रो जो है हमारे पास वो अलोंग ट्रैक रिजोल्यूशन है, और अलोंग ट्रैक मतलब slant range resolution है, और जो अलोंग ट्रैक नहीं है वो slant range resolution है हमारे पास ये वाला, और अलोंग ट्रैक है जिस डायरेक्शन में ये मूव कर रहा है तो वो अलोंग ट्रैक हो जाता है। तो इस डायरेक्शन में क्या होगा हमारे पास, ये जो रेजोल्यूशन रहेगा वो हमारे पास azimuth resolution है, ये azimuth resolution है और ये हमारे पास स्लैंट रेंज रेजोल्यूशन का फॉर्मूला है। ये हमारे पास स्लैंट रेंज है और ये हमारे पास स्लैंट, ये अलोंग ट्रैक है हमारे पास और ये slant range resolution है हमारे पास। एक बार अच्छे से समझते हैं। जैसे इस डायरेक्शन में अगर ये मूव कर रहा है एरोप्लेन जो है, जो भी हमारे पास सेंसर रहेगा, तो ये अलोंग ट्रैक हो गया जो azimuth resolution है, और ये जो रेंज डायरेक्शन में रहेगा वो slant range resolution रहता है। अब इस फॉर्मूलाज कैसे डिस्क्राइब हुए वो तो सिंपल सा है। जैसे ये थीटा ए रहा जो हम निकालेंगे पॉइंट टू डिग्री जिसका आंसर आ रहा था, जो हॉरिजॉन्टल रहा था बीम विड्थ, तो ये तो थीटा ए की वैल्यू हो गई हमारे पास, और हमें पता ही है कि आर थीटा ए रहेगा हमारे पास, और इस डायरेक्शन में चाहिए हमारे पास, तो ये इस डायरेक्शन में हमारे पास आर थीटा ए रहेगा। आर हमारे पास क्या है, ये रेंज की वैल्यू है। अगर एच के फॉर्म में चाहिए हमारे पास जो एल्टीट्यूड है तो उसको आर को कन्वर्ट कर दिया एच के फॉर्म में, क्योंकि ये परपेंडिकुलर हो गया, ये एच हो गया, ये आर हो गया, आर हो गया, एच हो गया, और ये हमारे पास थीटा ए हो गया, थीटा हो गया। तो इससे हमारे पास आर की जो वैल्यू आ गई वो एच अपॉन में कॉस थीटा आ गई, उससे कन्वर्ट कर दिया, क्योंकि एच की वैल्यू हमारे पास ज़्यादा गिवन रहती है इसलिए एच में कन्वर्ट कर दिया आर को। तो ये अलग ट्रैक हो गया। और सी टी बाई टू से सी टाउ हमारे पास क्या है, पल्स लेंथ है हमारे पास, या पल्स विड्थ जो हमें गिवन था, और सी हमारे पास स्पीड ऑफ लाइट है हमारे पास, तो हाफ से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए ऐसा हमने पढ़ा था। उसी हिसाब से रिजोल्यूशन के लिए इसको आर रो में कन्वर्ट कर दिया, तो डिवाइडेड बाई साइन थीटा आ गया। और थीटा क्या हमारे पास लुक एंगल है, ये जो वर्टिकल एंगल दे रखा था हमारे पास। तो अब चलते हैं हमारे पास जो गिवन था, अब इसमें हमारे पास जो जो गिवन था वो लिख लेते हैं। माइक्रो frequency गिवन है, लेंथ गिवन है एंटीना की, height above the ground metre में कन्वर्ट कर दिया। antenna vertical beamwidth जो हम लुक एंगल बोल रहे थे, थीटा सिक्सटी डिग्री गिवन है। उसके बाद हमारे पास pulse width hundred nano second, nano second मतलब कि टेन की पावर माइनस नाइन, जैसे अभी हमने देखा था थोड़ी देर पहले, उसको कन्वर्ट कर दिया सेकंड्स में। गिवन तो हमने देख लिया, वो हमें निकालना क्या क्या, हॉरिजॉन्टल बीम विड्थ निकालनी है जो हमने देखा, थीटा ए की वैल्यू निकालनी है, आर ए की वैल्यू निकालनी है, azimuth resolution मतलब along track resolution, slant range resolution निकालना है हमारे पास। अब इसका फॉर्मूला पता है हमें, एच गिवन है तो H theta A divided by cos theta, ठीक है, ये हमने देख लिया था। बट हमें थीटा ए निकालना है सबसे पहले, जो फर्स्ट पार्ट है antenna horizontal beam width, theta A निकालना है। थीटा ए क्या लैम्डा बाई एल होता है, लैम्डा क्या हमारे पास वेवलेंथ है हमारे पास, और एल एंटीना की जो लेंथ गिवन है हमारे पास, जैसे ये तीन मीटर, वो है एंटीना लेंथ एल। अब लैम्डा निकालने के लिए हमारा frequency गिवन है, frequency हमें पता है C is equal to nu lambda होता है, तो यहाँ से हम लैम्डा निकाल लेंगे, जैसे हमने पहले क्वेश्चन में भी देख रखा है एक बार। तो वैसे लैम्डा निकाला, वन सेंटीमीटर आया। थीटा ए की वैल्यू हमारे पास लैम्डा बाई एल, इसको कन्वर्ट कर लिया, रेडियन में आ गया। डिग्री में आंसर पूछा है हमारे पास, तो वन एट्टी बाई पाई से मल्टीप्लाई कर दिया तो पॉइंट टू डिग्री आंसर आ गया हमारे पास, अप्रोक्सीमेटली हमारे पास। नहीं तो ये वन डेसिमल में कन्वर्ट करने के लिए दो डेसिमल में पूछेगा तो दो, दो डेसिमल में आंसर देंगे हम। उसके बाद जो इंपॉर्टेंट है वो है हमारे पास azimuth resolution निकालना, उसका फॉर्मूला आर थीटा है, मतलब कि S theta A by cos theta. H पता है हमारे पास सिक्स थाउजेंड जो एल्टीट्यूड है, थीटा ए हमने कैलकुलेट कर लिया, रेडियन में हम यहाँ पर पुट करते हैं, डिग्री में नहीं हमारे पास, यहाँ पर क्या रेडियन में होता है हमारे पास। रेडियन में डिग्री में कहाँ पुट करते हैं, अगर मान लीजिए कोई ट्रिग्नोमेट्रिकल टर्म है, कॉस है, साइन है, टेन है, तो वहाँ पर डिग्री में जनरली लेते हैं। और अगर मीटर में या फिर आ, किसी यूनिट में, डिस्टेंस यूनिट में आंसर निकालना है हमारे पास, तो एंगल को हम रेडियन में कंसिडर करते हैं। तो यहाँ पर हमें क्या है, ऊपर तो कोई ट्रिग्नोमेट्रिकल टर्म है नहीं, तो यहाँ पर रेडियन में लेंगे थीटा ए सिक्स थाउजेंड मीटर हमारे पास हाइट हो गई, और कॉस सिक्सटी डिग्री हमारे पास थीटा की जो वैल्यू थी वो सिक्सटी डिग्री है। इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास जो रिजोल्यूशन आएगा वो azimuth resolution कितना आएगा, thirty nine point six zero metre answer आ जाएगा। Slant range resolution का फॉर्मूला हमने देखा था, C tau by two sine theta, C की वैल्यू थ्री इंटू टेन की पावर एट, वेलोसिटी ऑफ स्पीड हो गई, और टाउ की वैल्यू हंड्रेड इंटू टेन की पावर नाइन सेकंड में कन्वर्ट कर दिया, और two into sine theta, theta की वैल्यू सिक्सटी डिग्री। इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास seventeen point three two metre answer आ जाएगा। तो मतलब हमारे पास कॉन्सेप्ट समझना है, उसका सॉल्यूशन मीन्स फार्मूला तो याद रखना ही रखना है, बट अगर फार्मूला भी भूल जाते हो तो हमें कॉन्सेप्ट पता है तो हम उसके बेसिस पर फार्मूला डिराइव कर सकते हैं और फार्मूला से आंसर हम निकाल सकते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट था, हमारे पास इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। मैं एक ही में तीन चार पार्ट ले दिया हूँ, बट एक पार्ट हो सकता है पूछा जाए वन मार्क्स का, टू मार्क्स का gate एग्जाम में, तो एनईटी में भी ये फार्मूला के बेस पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे पास इसको समझना। अब ये लास्ट क्वेश्चन है हमारे पास इस असाइनमेंट का Remote sensing के बेसिस पर। इसमें सिंपल है कि जैसे मैंने पिछले पार्ट में क्या, पिछले लास्ट क्वेश्चन में फोर्टीन क्वेश्चन में क्या है, उसी में तीन पार्ट पूछ लिए थे, उसी का एक पार्ट मैंने इसमें डायरेक्टली पूछ रखा है जो gate एग्जाम में डायरेक्टली पूछा जाता है उसी बेसिस पे। What is the ground resolution, range resolution of side looking radar with a pulse length. Pulse length मतलब टाउ की वैल्यू हमें गिवन है, And a look angle, look angle मतलब कि 45 डिग्री थीटा की वैल्यू गिवन। हमें क्या ग्राउंड रेंज रिजोल्यूशन निकालना है। रेंज रिजोल्यूशन का फॉर्मूला आर रो निकालें, मैंने यहाँ पर आर आर से रिप्रेजेंट किया है, तो आर आर की वैल्यू हमने देखा था C tau by two sine theta था। तो सिंपल है, सारी चीज़ें गिवन है, इसमें फॉर्मूले में वैल्यू पुट कर देनी है, बस हमें पता होना चाहिए था कौन सा क्या गिवन है। तो इसमें क्या है, सी की वैल्यू पुट की हमने, टाउ की वैल्यू पुट की सेकंड में कन्वर्ट करके, और टू साइन थीटा, इसको सॉल्व किया तो हमारे पास क्या है twelve point seven three metre हमारे पास आंसर आ गया। तो ये जो 15 क्वेश्चन है उससे रिलेटेड मुझे लगता नहीं बाहर कोई क्वेश्चन बन सकता है Remote sensing और प्लेटफॉर्म एंड सेंसर से रिलेटेड। और ये gate एग्जाम्स के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आपको इनको अच्छे से सॉल्व करना है। अगर कोई भी डाउट आता है आपको इसको, आप पहले खुद से कीजिए, अगर कोई भी डाउट है, कोई भी प्रॉब्लम हो रही है आपको, तो प्लीज़ कमेंट कीजिए और अच्छे से सॉल्व कीजिए, क्योंकि प्रैक्टिस से ही हमारे पास एन क्वेश्चन जो है gate में वो अच्छे से तैयार हो पाएंगे हमारे पास, और रैंक भी तभी आएगी जब एन क्वेश्चन हम सही करके आएंगे। अब जितने भी मैंने चीज़ें numericals में लिए हैं उसका जो थ्योरी पार्ट मैंने इसमें प्रोवाइड किया हुआ है आपकी हेल्प के लिए, कि अगर कोई भी डाउट होता है तो वैसे आप इस पीडीएफ में देख सकते हो। पीडीएफ कहाँ मिलेगी आपको, टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी मेरा, तो प्लीज़ फॉलो कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, और gate geomatics की अच्छे से तैयारी करते रहिए। अब इसमें हमारे पास जैसे हमने पहला क्वेश्चन देखा था plancks radiation law, वैसे तो ये सारी चीज़ें हमने पढ़ी हुई हैं अपने remote sensing and platform sensor जो वीडियो लेक्चर कंप्लीट हुआ है हमारे पास, उसमें ये सारी चीज़ें पढ़ी हुई हैं, बट फिर भी रिवीजन के लिए, हेल्प के लिए आपके लिए मैंने ये चीज़ इस पीडीएफ में प्रोवाइड की हुई हैं। plancks radiation law क्या फॉर्मूला है, किसकी क्या वैल्यू है, वो सारा इसमें आपको मिलेगा। जो भी मतलब हमने अब तक फॉर्मूले यूज़ किए हैं इन पंद्रह क्वेश्चंस में, उससे रिलेटेड सारी चीज़ें इसमें दी हुई हैं। जैसे हमने पढ़ा था हंड्रेड परसेंट ट्रांसमिटेंस, एब्जॉर्प्टेंस और reflectance मिला के हंड्रेड परसेंट होता है, तो वही चीज़ है, उसी के बेसिस पे हमने क्वेश्चन सॉल्व किया था। ये important radiometric terminology है, इसमें हमने दो चीज़ें निकाली थी, एक तो irradiance निकाला था हमने, irradiance ई से रिप्रेजेंट होता है, वाट पर मीटर स्क्वायर यूनिट होती है, और हम radiant intensity निकाली थी फ्लैश लाइट की, तो आई से रिप्रेजेंट होता है। ये सिंबल्स है हमारे पास, इनको हम चेंज नहीं कर सकते, तो ये आई की वैल्यू हमारे पास जो फॉर्म यूनिट होती है वाट पर स्टेरेडियन होती है, तो मतलब ये भी इंपॉर्टेंट है हमारे पास। तो ये टेबल भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी आया है, मतलब थ्योरी पार्ट भी आया था। अगर आप देखोगे ट्वेंटी थ्री में, gate twenty, twenty twenty three में, तो उसके अंदर भी इस टेबल से हमारे पास क्वेश्चन पूछा गया था। और फिर हमने देखा था stefan-boltzmann law, उसमें ये फॉर्मूला यूज किया था E is equal to sigma T की पावर फोर। फिर हमने Wein's displacement law के ऊपर भी एक क्वेश्चन देखा था, इसमें ये इंपॉर्टेंट है हमारे पास, ये क्वेश्चन के अंदर gate क्वेश्चन के अंदर गिवन नहीं हो सकता, तो ये फॉर्मूला आपको, ये जो वैल्यू आपको याद रखनी है two eight nine eight micrometer into kelvin, ठीक है। फिर हमने ये डायग्राम spatial resolution और swath विड्थ को समझने के लिए ये इम्पोर्टेंट है कि एक जो I F O B है, एफ ओ बी जो है वो पूरा swath विड्थ को कवर करेगा, लेकिन I F O instantaneous field of view जो है वो एक पिक्सल वैल्यू को कवर करता है। और ये जो पिक्सल वैल्यू है वो जनरली एक, इसमें अगर दिखा रखा होगा तो, नहीं तो कोई बात नहीं, इसमें एक डिटेक्टर होते हैं जो अलोंग द अलोंग ट्रैक, मतलब कि पुश ब्रूम सेंसर जो होते हैं, तो डिटेक्टर्स जो है, एक डिटेक्टर जो है वो एक पिक्सल को कवर करेगा और वो एक I F O B से आता है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है जो हमने अभी डिस्कस की हैं अपने सॉल्यूशन में। उसके बाद SLAR की ज्योमेट्री भी, ये चीज़ भी हमने डिस्कस कर लिया। ये फॉर्मूला आप सिंपली डिराइव कर सकते हो अपने खुद के इंटेलिजेंट के ऊपर, क्योंकि आर इंटू थीटा जैसे हम I F O B का लेते हैं तो ये जो ग्राउंड कवरेज कितना रहता है, H into theta, I F O B जो अगर थीटा ए लेते हैं तो एच थीटा ए रहेगा, लेकिन यही अगर स्लैंट रेंज में रहते हैं हमारे पास तो आर इंटू थीटा ए और ये आर की वैल्यू है उसको एच फॉर्म में कन्वर्ट कर लिया एच बाई कॉस थीटा से। और ये जो पल्स लेंथ है हमारे पास हाफ से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, वो चीज़ आपने हमने थ्योरी में पढ़ी थी, तो उस बेसिस पे हमारे पास रिजोल्यूशन निकलता है स्लैंट रेंज के रेंज में, ठीक है। अब ये कौन सा होता है, अलोंग ट्रैक एजीमुथ होता है, जिस डायरेक्शन में हमारे पास ये मूव कर रहा है उस डायरेक्ट अलोंग द ट्रैक हो गया और उसके रेंज डायरेक्शन में वहाँ पर रेंज रिजोल्यूशन रह गया। और ये सिंपल जो हमने बचपन से इलेवन ट्वेल्थ में भी पढ़ा था कि E is equal to H nu और energy is equal to S C by lambda, ठीक है, और C is equal to nu into lambda, ये दो फॉर्मूला हैं जो इम्पोर्टेंट हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए प्लीज़ अपने से क्वेश्चन सॉल्व कीजिए, और आपको कोई भी डाउट आता है प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, हमें कोई भी दिक्कत आती है हमें कमेंट कीजिए। और टेलीग्राम पर आप ये पीडीएफ कर स-, प्राप्त कर सकते हो। तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए हमारे चैनल को और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you. Gate की तैयारी करते रहिए अच्छे से।